तो हमारा तीसरा सवाल है अंडर रूट दो एक्स घात दो प्लस सात एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो बराबर जीरो, ठीक है, इसे हल करना है।
और कक्षा 10 की गणित में एग्जाम में 80 से 85% लाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इस चैनल में आपको हर सवाल को बहुत ही सिंपल तरीके से हल करके सिखाया जाता है।
जैसा कि हम एक्स स्क्वायर की गुणांक का और इसका गुणा करते हैं हर बार, तो हम इसका गुणा करेंगे, ठीक है, तो कितना आएगा। यहाँ पर आपको एक रूल पता होना चाहिए कि जब भी हम अंडर रूट, यहाँ पर अंडर रूट जैसे दो है और गुणा अंडर रूट दो करेंगे तो यहाँ पर इनकी करणी हट जाएगी, दो हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यदि हम दो गुणा दो करते हैं तो इसका फिर ये क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो जब करणी लगी हुई होती है और करणी के अंदर संख्याएं समान होती हैं, यहाँ भी यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है और करणी लगी है, तो संख्याओं का केवल करणी हट जाता है, यानी कि अंडर रूट हट जाता है बस। जैसे कि अगर हम यहाँ बात करें अंडर रूट तीन और गुणा अंडर रूट तीन, ठीक है, तो क्या होगा, इनका गुणा होगा तो करणी हट जाएगी बस। और यदि हम बात करें इसकी अंडर रूट तीन और गुणा अंडर रूट दो है, अगर ऐसा कहीं तो फिर इनका गुणा होगा और करणी नहीं हटेगी। जैसे कि तीन दूनी छः हो जाएगा, कितना हो जाएगा, छः, लेकिन करणी लगी रहेगी। तो ये बात आपको याद रखनी है, ये वाला रूल भी, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो अब यहाँ पर है अंडर रूट दो और अंडर रूट पाँच, तो क्या होगा इसका, तो यहाँ पर देखते हैं, पहले तो अंडर रूट दो और अंडर रूट दो का गुणा हमने किया है तो कितना आ गया है, दो आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अंडर रूट दो और गुणा अंडर रूट पाँच अंडर रूट दो का गुणा करेंगे तो क्या होगा, देखिए अंडर रूट दो का और अंडर रूट दो का गुणा होगा। और एक बात याद रखनी है आपको कि पाँच और अंडर रूट अंडर रूट दो के बीच में गुणा है, क्या है, गुणा। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, दो गुणे पाँच गुणे अंडर रूट दो, यानी कि इसको अंडर रूट दो गुणे पाँच गुणे अंडर रूट दो, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसका गुणा करेंगे तो क्या होगा, इसका इसका गुणा करेंगे तो वही आ जाएगा दो अपना। अब अब ये पाँच बचा तो पाँच भी रहेगा यहीं पर। अब हम इन दोनों का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस आएगा, कितना आएगा, दस, ठीक है। तो मतलब अंडर रूट दो का और हमने पाँच अंडर रूट दो का गुणा किया तो कितना आया, दस। अब हमको गुणनफल दस मिल गया है। अब हम बीच वाली संख्या को तोड़ेंगे, तो इसको तोड़ेंगे कि जोड़ने जोड़ने या घटाने पर सात आए और उन दो संख्याओं का गुणा करेंगे तो दस आए। तो यही संख्या है कौन सी हमारी, दो और पाँच। यदि हम दोनों का गुणा करते हैं तो कितना आता है, दस, और यदि हम दो प्लस पाँच करते हैं तो कितना आ जाएगा हमारा, सात। तो हमारी यही संख्या सही रहेंगी। तो हम क्या लिखते हैं इनको, अंडर रूट दो एक्स घात दो प्लस अब देखिए यहाँ पर दो संख्या हमारे पास दो और पाँच, ठीक है। तो हम इस साइड किसको लिखेंगे, पाँच को या दो को, तो ये कैसे पता चलेगा। देखिए इस साइड हम लिखेंगे दो को, किसको लिखेंगे, दो को, दो एक्स और प्लस यहाँ पर फिर आएगा पाँच एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो, पाँच अंडर रूट दो बराबर जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो अब हमने पाँच एक्स को इस साइड कैसे लिखा, क्योंकि हमें दिख रहा है ऊपर ही यहाँ पर पाँच है, और यदि हम पा-, पाँच एक्स को इस साइड रख देंगे तो हमारा पाँच पाँच कॉमन हो जाएगा, तो सरल हो जाएगा सवाल। फिर अब क्या करेंगे इसको, अब यहाँ पर कॉमन करेंगे तो यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, तो हम कॉमन कर लेंगे तो क्या हो जाएगा। अब यहाँ पर कॉमन करते समय आपको एक बात और याद रखनी है, जैसे कि सवाल थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सवाल है, ये कठिन सवाल नहीं है दोस्तों। गणित में जो सवाल थोड़ा सा कठिन होता है तो कठिन नहीं होता, वो इंटरेस्टिंग सवाल होता है, उस सवाल को करने में और मज़ा आता है। तो इसे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप थोड़ा सा देख सकते हैं कि पाँच को यदि हम कॉमन करेंगे तो यहाँ पर कितना बचेगा अंदर, एक्स प्लस अंडर रूट दो बचेगा। तो मतलब यहाँ पर हमारा अंडर रूट दो बचना चाहिए। तो कैसे करेंगे, हम यहाँ पर एक्स कॉमन कर लेंगे और दो अंडर रूट दो को कॉमन कर लेंगे, ठीक है। अंडर रूट दो एक्स को कॉमन कर लेंगे तो क्या बचेगा यहाँ पर, केवल एक्स बचेगा, प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा, अंडर रूट दो ये बचेगा। फिर यहाँ पर प्लस पाँच कॉमन कर लेंगे हम, तो यहाँ पर कितना बचेगा, एक्स प्लस अंडर रूट दो, एक्स प्लस अंडर रूट दो बराबर जीरो। अब ये कैसे हुआ, यहाँ पर तो अंडर रूट है नहीं है, अंडर रूट वाली संख्या है नहीं है, तो कैसे यहाँ पर अंडर रूट दो आया। देखिए यदि हम अंडर रूट दो का वापस गुणा करेंगे इसमें तो यहाँ पर एक है, तो अंडर रूट दो का एक में गुणा करेंगे तो अंडर रूट दो आ जाएगा, और फिर एक्स का एक्स में गुणा करेंगे तो एक्स की घात दो आ जाएगा। अब जब अंडर रूट दो वाली संख्या का अंडर रूट दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, दो ही आएगा। जैसे कि अभी यहाँ पर अभी बताया है, जब अंडर रूट वाली संख्या का गुणा करते हैं तो वही आ जाता है, यदि अंडर रूट के अंदर संख्या समान है। तो इसलिए हम इसको कॉमन कर सकते हैं, दो से अंडर रूट दो बाहर करेंगे तो यहाँ पर अंडर रूट दो बचेगा, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। उसके बाद अब यहाँ पर x प्लस अंडर रूट पाँच और x plus under root sorry x plus under root दो। अब देखिए यहाँ पर x प्लस अंडर रूट दो और x प्लस अंडर रूट दो है, दोनों में है, तो ये कॉमन हो जाएगा, तो कितना बचेगा, x प्लस अंडर रूट दो हमने कॉमन कर लिया, तो ये दो एक्स बचा यहाँ, अंडर रूट दो एक्स प्लस ये वाला पाँच बचा, बराबर जीरो हो गया, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ये अब देखिए दोनों के बराबर में ज़ीरो कर देंगे तो x प्लस अंडर रूट दो हो जाएगा बराबर ज़ीरो या दो अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर ज़ीरो, ये हो गया। अब क्या कर सकते हैं, इसको पक्षांतर कर देंगे सिंपल, तो क्या हो जाएगा, प्लस अंडर रूट दो इस साइड आएगा तो कितना हो जाएगा माइनस एक्स बराबर माइनस अंडर रूट दो, या अब यहाँ पर प्लस पाँच कर देंगे तो अंडर रूट दो एक्स बराबर यहाँ माइनस पाँच हो जाएगा, ठीक है। और अंडर रूट दो भी इस साइड आएगा तो एक्स बराबर माइनस अंडर रूट दो या अंडर रूट दो को हम क्या करेंगे, इस साइड ले आएंगे। यहाँ एक्स के साथ गुणा कर रहा है, दोनों के बीच में क्या है, गुणा रहता है, तो एक्स बचेगा यहाँ पर और गुणा वाली संख्या बटे में जाती है तो बराबर किस साइड आएगी तो माइनस अंडर माइनस पाँच बटे अंडर रूट दो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे मूल हैं, यही हमारे आंसर हैं।